गुरु गोबिन सेंग जीदा जानम कदो होया सी बाई दसंबर 1666 बाई अक्तूबर 1699 बाई जुलाई 1632 जा फिर 12 जून 1555 एस दा सही जवाब है बाई दसंबर 1666 गुरु गोबिन सेंग जीदा जानम कदो होया सी अनादपर साही विखे पटना साही विखे हजूर साही विखे जा अकालतक साही विखे इस दा सही जवाब है पटना साही विखे गुरु गोबिन सिंग जी सिखा दे किन में गुरु सान शेवें पांजवें नोवें जांफिर दासवें इस दा सही उत्तर है दासवें गुरु गुरु गोबिन सिंग जी दे किन्ने पुत्तर सान? दो पुत्तर, शे पुत्तर, चार पुत्तर, जांफिर अठ पुत्तर इस दा सही जवाब है चार पुत्तर गुरु गोबिन सिंग जी कहडे सान विच अनादपर साहिब आई 1644, 1610, 1634, जांफिर 1672 इसदा सही जवाब है 1672 गुरू साहिव जी ने फार्सी दी विद्या के स्पासो लई दुनी चांतों, पीर राजनातों, काजी पीर महम्मदों, जाफिर पांडत हरजास्तों इसदा सही जवाब है काजी पीर महम्मद गुरू गोबिन सिंग जी ने पहली जांक केडे सानविच लड़ी सम्मत 1660, सम्मत 1680, सम्मत 1680, जाफिर सम्मत 1620 इसदा सही जवाब है सम्मत 1688 गुरू गोबिन सिंग जी ने कोल किनिया जंगा लडिया बाई जंगा, बारां जंगा, बती जंगा, जाँ फिर चोदा जंगा ऐसदा सही जवाब है, चोदा जंगा गुरू साहिब जी नाहन कदो पुझ्ये 1685 नू, 1690 नू, 1662 नू, जाँ फिर 1660 नू ऐसदा सही जवाब है, 1685 नू गुरू गोबिन सेंग जी दी उमर कुल किने साल सी 33 साल, 44 साल, 42 साल, जांफिर बवंजा साल इसदा सही जवाब है 42 साल गुरू गोबिन सेंग जी जोती जोत कदो समाई 1708, 1702, 1710, 1790 इसदा सही जवाब है 1708 साड़ी ये वीडियो आप जीनों केहो जी लगी सानों कमेंटर बॉक्स बे जुरूर दसे हो ते चैनल नों सबस्क्राइब कर लेओ तो वीडियो नो लाइक, शेयर, कमेंट करेओ ते सानों दसे हो कि आप जीनों ये वीडियों केहो जी लगी वाहिगर जी का खालसा वाहिगर जी की फत्य